हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपीटीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। दोस्तों आज मैं एक बार फिर से आप सबके लिए यूपीटीईटी की तैयारी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। तो आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि हम लोगों की दो सौ क्वेश्चंस की सीरीज चल रही थी। इसका नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों, मैथ के इस पार्ट को जरूर देख लें। इसमें आपको सभी फॉर्मेट पर आधारित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। तो इन क्वेश्चंस को समझ लीजिए कि किस प्रकार से सॉल्व करना है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो अगर आप लोग समझ गए तो लगभग आपके तीन से चार नंबर के क्वेश्चन इस टॉपिक से फंस जाएंगे, इसलिए अंत तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन को समझते रहिए। तो अब देख लेते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, एक राशि का पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में अंतर सौ रुपये है, तो राशि क्या होगी। इसमें आपको क्या दे दिया गया, आर दे दिया गया पाँच परसेंट, रेट जो होता है पाँच परसेंट दे दिया गया, टाइम दे दिया गया है दो वर्ष, और अंतर दे दिया गया है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में सौ रुपये का, और आपसे राशि यानी कि मूलधन पूछा गया है। तो जब दो वर्षों का अंतर दिया जाता है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में, तो इसका एक फॉर्मूला होता है। तो दोस्तों इसमें देखिए कौन सा फॉर्मूला लगेगा, अंतर दिया गया है दोनों का, तो फॉर्मूला लगता है P R square upon hundred का स्क्वायर। ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिए, एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है इससे। अब इसमें आपको देखिए अंतर का मान मालूम है कितना, सौ दे दिया गया है, हैं। इसके बाद पी की वैल्यू आपको पता करनी है, आर की वैल्यू कितनी पाँच परसेंट दी गई और नीचे सौ मालूम है। तो अब आप लोग क्या लिखेंगे, आप सौ बराबर पी आर की वैल्यू दी है पाँच का स्क्वायर यानी पाँच इंटू पाँच अपॉन कितना दे दिया सौ का स्क्वायर यानी सौ इंटू सौ, ये दे दिया आपको। अब आप लोग सॉल्व कर लीजिए, पी बराबर कितना लिखेंगे, सौ इंटू सौ इंटू सौ अपॉन में लिख देंगे पाँच इंटू पाँच। तो अब आप लोग काट लीजिए कितना होगा, पच्चीस से ये सीधे पच्चीस सौ के सौ हो जाएगा, ये पूरा कट जाएगा। तो अब ऊपर आपके पास कितनी वैल्यू आई, चालीस हज़ार रुपये। ये आपका राशि आ गई, मान आ गया, जो पी का मान पूछा गया था, इसका थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसी त्रिभुज के तीनों कोणों के मान निम्नलिखित में से कौन से हो सकते हैं। तो दोस्तों त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। तो अब इनमें आप लोग ये ऐड करके देख लीजिए कि किसका मान एक सौ अस्सी अंश आएगा, वही आपका आंसर हो जाएगा। जल्दी से अपना आंसर बता दीजिए कौन सा सही होगा। छः चार दस पाँच पंद्रह एक सौ पचास हो रहा है, गलत हो गया। इसमें कितना हो जाएगा, छः चार दस पाँच पंद्रह और एक सोलह एक सौ पैंसठ हो रहा है, ये भी गलत हो गया। ये कितना हो गया, छः सात छः तेरह और पाँच अठारह, बस यही थर्ड वाला ऑप्शन आपका सही हो गया, सी नंबर ऑप्शन पचास। तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी होगी जिसे आठ नौ बारह पंद्रह से भाग देने पर हर दशा में एक शेष बचे। तो दोस्तों इसमें पूछा गया वो छोटी से छोटी संख्या, तो ऐसा जब भी पूछा जाए तो समझ लीजिए इसमें आपको एलसीएम लेना है। इन सब का आप लोग एलसीएम ले लीजिए, यानी कि लासापा लेना पड़ेगा। तो लासापा ले लीजिए, क्या होगा, आठ का कितना हो गया दो गुणे दो गुणे दो, नौ को कितना तीन इंटू तीन, इसके बाद बारह को कितना लिखते हैं, तीन गुणे दो गुणे दो, और इसके बाद पंद्रह को कितना लिखते हैं, पाँच गुणे तीन। अब एलसीएम में क्या करते हैं हम लोग, जो सबसे ज़्यादा वाले पद होते हैं उनको ले लेते हैं, तो यानी दो गुणे दो गुणे दो, इसमें देखिए तीन सबसे ज़्यादा बार किसमें, इसमें आया है, तो दो बार तीन ले लेंगे और एक बार क्या ले लेंगे, पाँच ले लेंगे, बस इतना ही लेंगे। तो कितना हुआ, दो दूनी चार दूनी आठ, तीन चौबीस, चौबीस तीन कितने होते बहत्तर, बहत्तर पंचे तीन सौ साठ। तो आपका आंसर आ गया तीन सौ साठ। लेकिन अभी ये आपका आंसर नहीं हुआ है, ये सिर्फ आपका एलसीएम आया इन संख्याओं का तीन सौ साठ। अब एक शेष बच जाए हर दशा में, तो इसमें क्या कर देंगे, एक जोड़ देंगे, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा तीन सौ इकसठ, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि एक शेष यहाँ जितना जैसे शेष दिया हो अगर पाँच, तो यहाँ पर कर देंगे तीन सौ साठ प्लस पाँच, तो यहाँ तीन सौ पैंसठ हो जाएगा। इसी प्रकार से इसे बस ये देख लेना कि हर दशा में यानी कि सभी दशाओं में समान शेष बचेगा तभी ऐसा करेंगे, नहीं तो दूसरा रूल लागू होता है, उसे हम लोग आगे अगर क्वेश्चन आएगा तो उसमें डिस्कस कर लेंगे। अब अगला क्वेश्चन है, एक संख्या को पहले दस प्रतिशत बढ़ाया जाता है, फिर बीस प्रतिशत और बढ़ाया गया, तो मूल संख्या में कुल कितनी वृद्धि हुई ये आपको बताना है। तो पहले दस प्रतिशत बढ़ाया गया, फिर बढ़ा दिया गया बीस प्रतिशत, तो इसमें मूल संख्या में वृद्धि पूछी गई, तो इसे कैसे निकालेंगे, पहले दस प्रतिशत फिर बीस प्रतिशत, फिर इनका परसेंटेज भी तो चाहिए होगा, तो कर देंगे दस गुणे बीस बटे सौ, और ये आपका पूरा टोटल जो मान आ जाएगा वही आंसर हो जाएगा। तो कितना आंसर हो जाएगा इसका देख लीजिए, आप भी सॉल्व करिए कितना आएगा, दस और बीस कितना तीस हो गया, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, यहाँ पर कितना बचा दो बचा, तो तीस और प्लस दो इतना हो गया, तीस और दो कितना बत्तीस होता है, यही आपका आंसर हो गया बत्तीस प्रतिशत। बत्तीस परसेंट किसमें, सी नंबर ऑप्शन में दिया गया है, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसी कोटि पूरक कोण और उसके संपूरक कोण का अनुपात एक अनुपात चार है, तो उस कोण का मान ज्ञात करिए। तो दोस्तों कोटि पूरक कोण कौन सा होता है, कोटि पूरक कोण वे कोण होते हैं तो जिन दो कोणों का मान जो होता है नाइन्टी डिग्री हो, नब्बे अंश हो, और संपूरक कोण में होता है एक सौ अस्सी अंश। मैंने लास्ट क्लास में क्वेश्चन आपसे पूछा भी था, तो इसमें देखिए कोटि पूरक में कितना नब्बे होना चाहिए, यानी कि हम लोग मान लेंगे कि जो कोण का मान पूछा गया वो x है, तो पहला कोण x जब हो जाएगा दूसरा कितना हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा 90 माइनस एक्स, ये कोटि पूरक कोण के लिए। और इसी प्रकार से संपूरक कोण के लिए क्या हो जाएगा, तो संपूरक कोण के लिए हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक्स, क्योंकि एक, एक एक्स मान लेते हैं तो दूसरा उसमें से माइनस करने पे हमें संपूरक कोण और कोटिपूरक कोण के मान पता लग जाते हैं। अब क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि उसके किसी कोण के कोटिपूरक कोण और संपूरक कोण का, तो कोण हमने ये माना तो इसका संपूरक कोण कितना 90 माइनस एक्स हुआ, इसका 180 माइनस एक्स हुआ, तो अब इनका मान क्या है एक अनुपात चार है, तो यानी कि 90 माइनस एक्स बटे एक सौ अस्सी माइनस एक्स बराबर एक बटे चार, ऐसे लिख दिया। अब इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, कैंची गुणा करते हैं वैसे ही कर लेंगे, तो इस इधर कितना आ जाएगा 360 माइनस फोर एक्स बराबर एक सौ अस्सी माइनस एक्स, ये हो गया एक सौ अस्सी माइनस एक्स। अब ये एक्स इधर आ जाएगा और ये उधर चला जाएगा, या ये वैल्यू इधर कर लेंगे, ये इधर आ जाएगा, तो कितना बचेगा? फोर एक्स माइनस एक्स बराबर तीन सौ साठ माइनस एक सौ अस्सी, तो थ्री एक्स बराबर कितना आ गया? एक सौ अस्सी आ गया। थ्री ए अपॉन में चला जाएगा इसके, तो x की वैल्यू आ जाएगी साठ अंश, एक सौ अस्सी बटे तीन तो साठ अंश हो जाता है। यही आपकी x की वैल्यू हो जाएगी। यही पूछा गया है कि उस कोण का मान, वो कोण हमने क्या x माना था, तो इसकी वैल्यू आ गई साठ अंश। अब आप लोगों को अच्छा ये बताना कि इसका संपूरक कोण क्या बनेगा, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, और कोटिपूरक कोण भी क्या बनेगा। हमने आपको x की वैल्यू बता दी है, आगे के सिर्फ आपको कैलकुलेशन करके कमेंट बॉक्स में बताना है। अब अगला क्वेश्चन है, कोई संख्या जब 175 से विभाजित की जाती है तो उसका शेषफल 132 आता है। उसी संख्या को यदि 25 से विभाजित किया जाए तो शेषफल कितना आएगा? तो दोस्तों जब हम लोग किसी संख्या को विभाजित कर रहे हैं, मान लेंगे कोई संख्या है आपके पास, उसे 175 से विभाजित करने पर शेषफल कितना 132 आ गया, और पूछा गया है 25 के लिए पूछा गया है, तो 25 के लिए सबसे पहले आपको ये चेक करना पड़ता है इन दोनों में कोई संबंध है क्या नहीं है। तो 25 जो है ये इसका अपवर्त आ रहा है एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर देखें 25 का जब हम लोग 9 बार गुणा करते हैं तो 75 मान आ जाता है। जब इससे संख्या को भाग देने में ये शेषफल आए तो इसी संख्या में डायरेक्ट भाग दे लेंगे तो उसका छोटा मान हम लोगों को पता लग जाएगा। तो 132 में जब हम लोग 25 का भाग देंगे तो कितना जाएगा, 25 पंचे 125 होता है, तो 125 कितना, 5 उधर और 7, 7 आपका मान आ गया। यही आंसर है। बस आप लोगों को पहले रिलेशन चेक करना पड़ता है कि ये इसके अपवर्त के अंतर्गत आ रहा है, गुणनखंड के अंतर्गत आ रहा है या नहीं आ रहा है। यदि दोनों में संबंध हो रहा है तो जो शेषफल दिया होगा उसमें छोटी वाली संख्या से भाग दे देंगे, जो शेषफल आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। सीधा क्वेश्चन है, बस आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे दे दिया गया है। अब इसके बाद वाला क्वेश्चन भी बहुत ईजी है, क्या है कि एक संख्या का एक बटे पाँच भाग चौंसठ है, इस संख्या का आधा कितना होगा। तो कोई संख्या मान लेते हैं क्या x संख्या है, तो हमसे क्या कहा गया कि x का चार बटे पाँच भाग चौंसठ दिया हुआ है, तो x की वैल्यू पहले निकाल लें, फिर x बटे दो की वैल्यू हमसे पूछी गई है। तो x की वैल्यू क्या आएगी, ये इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये आपका मान आ जाएगा सोलह आ जाएगा, और ये अपॉन में पाँच है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो x बराबर सोलह में गुणे पाँच यानी कि अस्सी आ गया। x की वैल्यू कितनी अस्सी आ गई, लेकिन हमें x की वैल्यू नहीं पूछी गई है, हमसे पूछा गया इस संख्या का आधा क्या होगा, यानी कि x बटे दो का मान क्या होगा। तो x बटे दो का मान होगा अस्सी बटे दो यानी कि चालीस, ये आंसर आ जाएगा। देखिए थर्ड नंबर ऑप्शन में आपको चालीस दिया गया आंसर, बस यही आपका आंसर हो जाएगा। ज़्यादा कोई कंफ्यूजिंग, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं, ना ही कोई आपको ट्रिक याद करनी है, बस कैलकुलेशन आना चाहिए थोड़ा सा। और थोड़ा अगर आप लोग आराम से आंसर देंगे तो आपके ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी होते हैं और लगभग आपको दस क्वेश्चन इसी टाइप के मिलते हैं।
और 10 क्वेश्चन पेडोगॉजी के हो गए, 20 क्वेश्चन हो गए। और इसके बाद 10 क्वेश्चन अगर आप लोग छोड़ भी देंगे तो आपका कम से कम 10 मिनट का टाइम तो बचेगा ही, तो उसे आप लोग दूसरे पोर्शन में यूज़ कर लीजिएगा। और ये 20 क्वेश्चन अगर आप लोग अच्छे से बिल्कुल सही से लगा लेंगे तो 20 में 18 नंबर तो आपके आ ही जाएंगे। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त 2211 है और महत्तम समापवर्त 30 है, इनमें से एक संख्या 201 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। ये देखिए इसमें आपको एच सी एफ का मान दे दिया गया, एल सी एम का दे दिया गया, एक संख्या ए दे दी गई है उसका मान दे दिया गया, बी का मान पूछा गया है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, H C F into L C M बराबर ए इंटू बी, ये होता है इसका फॉर्मूला। तो ए इंटू बी होता है, ए की वैल्यू हमें मालूम, बी की वैल्यू निकालनी, तो हम लोग क्या लिखेंगे, बी बराबर एच सी एफ की वैल्यू जो है गुणे एल सी एम की वैल्यू और अपॉन में ए। एच सी एफ की वैल्यू क्या दी गई, बाईस बाईस सौ ग्यारह गुणे तीस बटे दो सौ एक। बस इसे सॉल्व कर लेंगे, जो आंसर आ जाएगा वही आपकी दूसरी संख्या आ जाएगी। अब देखिए 201 को जब 2211 से भाग देंगे तो कितने बार जाएगा, 11 बार पूरा पूरा भाग चला जाएगा। एक बार आप लोग चेक करके देख लीजिए। अब आपका आ गया ग्यारह गुणे तीस, ग्यारह गुणे तीस करेंगे कितना आएगा, ग्यारह तीन तैंतीस यानी कि तीन सौ तीस। फर्स्ट नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, 330 आपका आंसर दिया हुआ, यही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। संख्या दो दशमलव पाँच दो को जब भिन्न में लिखा जाए और निम्न पदों की समानीत किया जाए तो अंश और हर का योगफल क्या होगा। ये देखिए इसके ऊपर ये बार का साइन लगा हुआ है, ये इस साइन को बार कहते हैं। तो इसमें क्या लिखा है दो दशमलव पाँच दो, इसे कब लगाते हैं हम लोग, जब दशमलव की संख्याएं बार बार रिपीट हों, इस प्रकार से ये इन दोनों के ऊपर लगा है तो इसका मतलब ये हो गया इन्हें हटा के हम लोग डायरेक्ट ये ऊपर का बार लगा दिया जाता साइन। और इसे जब हम लोग अंश हर में तोड़ते हैं, भिन्न के रूप में तोड़ते हैं, तो ये जिसके ऊपर इस संख्या के ऊपर ये लगा होता है उसे हटा देते हैं और अपॉन में निन्यानवे कर दिया जाता है, यहाँ से दशमलव हटा दिया जाता है और ये जो होता है ये मिश्र भिन्न में चेंज हो जाता है। तो कैसे करेंगे, ये दो इधर लिखा है यानी कि दो को मिश्र भिन्न के उसमें रख देंगे, इसके बाद बावन ऊपर है तो बावन ऊपर कर देंगे, दशमलव हटेगा, बार हटेगा, तो ऊपर देखिए दो बार पाँच और दो, पाँच और दो लिखा था तो नीचे एक बार दो के लिए नौ, एक बार पाँच के लिए नौ, दोनों के लिए नौ नौ लिख देंगे, बस यही आपका आंसर हो गया। लेकिन इसमें पूछा क्या गया है कि अंश और हर का योगफल, तो पहले हमें इसे साधारण भिन्न में चेंज करना होगा। तो निन्यानवे दूने कितने होते हैं, एक सौ अट्ठानवे होता है, तो एक सौ अट्ठानवे और बावन कितना हो जाएगा, ढाई सौ हो जाएगा, ढाई सौ बटे निन्यानवे, ये आपके अंश आ गया और ये हर आ गया। लेकिन आपको करना क्या है, इन दोनों का ऐड करना है, जोड़ना है। तो ढाई सौ में निन्यानवे जोड़ेंगे आप लोग, कॉपी पेन की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट कैसे जोड़ेंगे, ढाई सौ में सौ जोड़ देंगे साढ़े तीन सौ हो गया, उसमें एक माइनस कर देंगे क्योंकि एक कम है सौ में से, तो एक कम कर देंगे तो कितना तीन सौ उनचास हो गया, यानी कि फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया, यही वाला ऑप्शन सही होगा। अब दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किसी यात्रा का एक तिहाई भाग 25 किलोमीटर की पर घंटे की दर से तय किया गया, एक चौथाई भाग 30 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से और शेष 50 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से किया गया, तो संपूर्ण यात्रा की औसत चाल पूछी गई आपसे। औसत चाल कैसे निकालेंगे, पहले हम लोगों को पहले हम लोगों को कुल समय निकालना होगा कि कितना समय लगा और कुल दूरी निकालनी होगी। तो हम मान लेते हैं दूरी कितनी है, दूरी x मान लेते हैं हम लोग। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पहले अलग अलग सॉल्व कर लेते हैं। तो क्या दिया गया है, एक तिहाई भाग में कितना है, 25 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से चला, तो एक तिहाई x का एक तिहाई कितना, x बटे तीन हो गया। इसी प्रकार से आगे एक चौथाई है यानी कि x बटे चार हो गया, और शेष भाग यानी कि one minus one plus three और वन प्लस फोर अगर हम लोग करेंगे तो आगे का भाग कितना बचेगा, देख लेते हैं। एक बटे वन माइनस एक बटे तीन और प्लस एक बटे चार, इन दोनों को जोड़ के वन में से माइनस करना है। तो तीन चौके बारह ऊपर आ गया चार, इधर तीन आ गया, यानी कि सात बटे बारह इधर आ गया, और एक में से माइनस कर देंगे तो कितना, पाँच बटे बारह बचेगा, यानी कि फाइव एक्स अपॉन ट्वेल्व। अब ये तीनों की कुल दूरी आपको पता लग गई। और चाल का फॉर्मूला क्या होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय, यही फॉर्मूला तो होता है। और हम लोगों को निकालना क्या है, समय निकालना, यानी कि समय बराबर दूरी बटे चाल। अब इसकी, इसके बटे में कितना, 25 किलोमीटर प्रति घंटा लगा था, तो इसके बटे में 25 कर देंगे, इसके बटे में 30 कर देंगे और शेष में 50 कर देंगे। ये आपकी वैल्यू आ गई। अब इसे हम लोग सॉल्व करेंगे। सॉल्व आप लोग स्वयं से करिएगा। पहले में दिया गया एक्स बटे तीन बटे तीन, ये वाला जो बटे होता है ये नीचे उतर आएगा सभी में, यहाँ पर आ जाएगा। और 5 से 50 कैंसिल हो गया तो यहाँ कितना बचा, 10 बच गया, 12 गुणे 10 हो गया यहाँ पर। तो यहाँ वैल्यू आ जाएगी एक्स बटे पचहत्तर प्लस एक्स बटे एक सौ बीस प्लस एक्स बटे एक सौ बीस, ये वैल्यू आ जाएंगी आपकी तीनों। अब इन्हें एलसीएम लेके सॉल्व कर लेंगे जब हम लोग पूरा आंसर, ये क्या आएगा, कुल समय आ जाएगा आपका। तो कुल समय कितना आएगा, करिए सॉल्व, देखिए कितना आता है, बारह पंचे साठ, छः सौ नीचे हो जाएगा। अब ऊपर से आप लोग जब डिवाइड करके पूरा निकालेंगे तो ये आपका मान आएगा थ्री एक्स अपॉन हंड्रेड, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी, यानी कि आपका समय निकल आया टोटल। अब आपको क्या करना है, पूछी गई है औसत चाल। तो हम लोग अब औसत चाल निकालेंगे। औसत, औसत चाल का फॉर्मूला होता है कुल दूरी कितनी है, एक्स मानी थी, और कुल समय कितना लगा, थ्री एक्स अपॉन हंड्रेड। ये हंड्रेड आ जाता है ऊपर, एक्स एक्स कैंसिल हो गया, यानी कि सौ बटे तीन। इसमें देखिए किसमें ऑप्शन दिया गया, मिश्र भिन्न में दिया गया, चेंज कर लेंगे, इसे लिखते हैं तैंतीस सही एक बटे तीन। तो इसका सेकंड नंबर ऑप्शन देखिए तैंतीस सही एक बटे तीन किलोमीटर प्रति घंटा, यही आपका ऑप्शन हो गया। बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, बस इसमें थोड़ा आपको समझाने में प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन आप लोग समझ गए होंगे अच्छे से, ज़्यादा कुछ था नहीं इस क्वेश्चन में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अब अगला क्वेश्चन है छः अंकों की छोटी से छोटी संख्या को जो पूर्ण वर्ग होगी कौन सी होगी। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया था। छः अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या होती है, तो ये होती है एक लाख। और बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है, पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कितनी होगी, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब आपको ऐसे एक पूर्ण वर्ग संख्या देखनी है जो कि इन दोनों के बीच में आए, यानी कि इससे बड़ी हो और इससे छोटी हो। तो सब पाँच छः अंकों की सबसे छोटी जब हम लोग पूर्ण वर्ग संख्या ढूंढेंगे तो पहले आप लोग तीन सौ सोलह का एक बार वर्ग लेकर देख लीजिए तो कितना आएगा, निन्यानवे हज़ार आठ सौ छप्पन ये आएगा।
और इसके बाद जब हम लोग 317 का वर्ग करेंगे तो 317 का वर्ग आता है एक लाख चार सौ नवासी, ये आपका, और इसके बीच में और कोई संख्या नहीं आती है, तो 317 का जो वर्ग आता है वही पूर्ण वर्ग होगा। इसमें देखिए फोर्थ नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या जो पूर्ण वर्ग होगी, तो इसका फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। इसे सॉल्व करने के लिए हम लोग भाग विधि का यूज करते हैं, जो ज़्यादा टफ पड़ जाएगा, इसलिए आप लोग अभी मत पढ़िए उसे, मैं आपको आगे ट्रिक के माध्यम से बता दूंगा। तो दोस्तों ये आज आपके कुछ इंपॉर्टेंट मैथ के क्वेश्चन अलग अलग फॉर्मेट के सॉल्व करवा दिए गए हैं, आप लोगों ने समझ लिए होंगे। अगर समझ में ना आए हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या दिया गया कि यदि अंडर रूट बी बराबर फोर ए दिया गया है तो ए स्क्वायर अपॉन बी की वैल्यू पूछी गई है। तो इसमें आप लोग डायरेक्ट दोनों पक्षों का स्क्वायर ले लें तो कितना आएगा, अंडर रूट हट जाएगा, स्क्वायर जब हो जाएगा इधर हो जाएगा सिक्सटीन ए स्क्वायर। अब पूछी क्या गई, ए स्क्वायर अपॉन बी की वैल्यू पूछी गई, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, अपॉन में वन अपॉन में वन इधर भी है तो ये सोलह इधर आ जाएगा, बी इधर आ जाएगा, यानी कि ए स्क्वायर अपॉन बी बराबर एक बटे सोलह, यही आपकी वैल्यू आएगी। देख लीजिए आप लोग, थर्ड नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, एक बटे सोलह दिया गया है, यही इसका मान निकल आएगा। बस दोनों पक्षों का स्क्वायर ले लीजिए और ये जो फॉर्मेट दिया गया इसी फॉर्मेट में चेंज कर लीजिए इसे, बस आपका आंसर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन दिया गया है कि ढाई सौ संतरों में से पचास संतरे एक कक्षा में बांट दिए गए, कितने प्रतिशत संतरे शेष बचे। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। कुल संतरों की संख्या ढाई सौ है, पचास बांट दिए गए तो कुल कितने संतरे शेष बचे, दो सौ शेष बचे, तो दो सौ बटे ढाई सौ और इसमें सौ का गुणा कर दिया जाता है, बस वैल्यू आ जाएगी। जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, पच्चीस अट्ठे दो सौ यानी कि अस्सी आ गया, तो यही आपका मान हो गया, अस्सी प्रतिशत आंसर आ गया आपका। फोर्थ नंबर ऑप्शन दिया गया, यही आपका ऑप्शन हो जाएगा। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, इसे भी देख लीजिए। इसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 200 क्वेश्चंस की सीरीज में आपके पिछले कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज ला चुका हूं, सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा एक पेडोगॉजी की सीरीज भी चल रही है, उसे भी अगर आपने अभी तक ना देखा हो तो ज़रूर देख लें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो अभी तक जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो अब अंतिम क्वेश्चन है, चौबीस दशमलव जीरो दो का दस प्रतिशत और चौबीस दशमलव दो का दस प्रतिशत में कितना अंतर होगा। तो बस दोनों को माइनस करके मान निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों क्या करेंगे, इसमें दस बटे सौ इसे दस प्रतिशत को ऐसे ही तो लिखेंगे, और चौबीस दशमलव दो जीरो माइनस चौबीस दशमलव जीरो दो ये आपकी वैल्यू निकल आएगी। जो वैल्यू आएगी ये यहाँ पर कट गया तो एक बटे दस बाहर बचा और अंदर बचा कितना बचेगा, ये पूरा तो जीरो जीरो हो जाएगा। बीस में से दो घटाते कितना अठारह बचता है, बस आगे दशमलव लगा देंगे, जीरो दशमलव एक आठ, ये आंसर आ गया आपका। अब बटे दस है चूंकि, तो जब बटे ऊपर आता है तो एक अंक बाद दशमलव और लग जाएगा, यानी कि इसका आपका आंसर आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो एक आठ। बस इतना आपका आंसर है। देख लीजिए किसमें दिया गया, तो इसका थर्ड नंबर ऑप्शन सही होगा, जीरो दशमलव जीरो एक आठ, यही आंसर हो गया। ये आपके दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। देख लीजिएगा कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कितने क्वेश्चन आपने किए, जो आपको समझ में ना आए वो भी पूछ लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, पिछली वीडियोज़ को भी जरूर देख लें। Thank you दोस्तों।